तो गाइज मैंने में जासी इस एंड यू आर वाचिंग डिसले स्ट्रोप तो गाइज इस साल का ड्राफ्ट 2021 का नाइट वन अब ऑफिसियल तोर पे खतम हो चुका है इस मैकडाउन में और गाइज हमें मालूम पढ़ चुका है कि रोमन रेंज डू मैकिंटायर रेटेडार सुपरस्टार सारलेट फ्यर्ड यहां तक कि गाइज बीस्ट इंकारेट ब्रॉक लेशनर किस रोश्टर को ज्वाइन करने वाले हैं तो आज के ड्राफ्ट में फाइनली हमें मालूम पढ़ चुका है तो आज किस वीडियो को देख ले तो आपको मालूम पढ़ जाएगा क आज के ड्राफ्ट 2021 में कौन से सुपरस्टार किस रोश्टर को ज्वाइन कर चुके हैं वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग एंड इन्फरमेटिव होने वाली है लेकिन उससे पहले चैनल पे पहली बार मीट करो तो सब्सक्काइब करना नॉट्स फिक से जरूर कर दीजेग फिसुले साल का जोमें ड्राफ्टो डेखनी को मिलता है वह हमें राउंड वरइस देखनी को मिलता है परहले ऑड गोर लिए नाइट रहते हैं और मंदे नाइट रो के लिए स्मैकडौन को और कोई नहीं स्मैकडौन को पहला पीक है एक है एट टेवल यान यान कि रोमन रिंज अपना यूनिवर्सल हैंपिरसिप के साथ ऊंप में ही रहेंगे जाहिर सी बात है कि जब युणिवरसल चैंपिसिप स्मैकडॉन में जाएगा डुबल डुबल डुब लिड चैंपिसिप ने आयगा ही बह FYG अपना डुबल डुबडी चैंपिसिप चैंपिसमिपर साथ मन्दे नाइट रव में रहेंगे और डाइस वो women जो कि WrestleMania 37 को headline करती है और वो अब official तोर पे Monday Night Raw का part हो चुकी है तो guys round 1 की result की बात की जाए तो जैसा कि अभी आप image में देख रहे हो वुझे आपको बताने की ज़रुवत नहीं है और guys round 2 की बात की जाए जो कि हमें एक match के बाद देखनी को मिलता है और guys round 1 में Friday Night SmackDown सेलेक्ट करती है सबसे पहले यानकि आपका सबको की Sonya Devil सेलेक्ट करती है Drew McIntyre को और guys former two time WWE Champion SmackDown के roster को अब official तोर पे part हो चुके है और वहीं पे guys Monday Night Raw Drew McIntyre के बदले RK Bro को लेती है यानकि guys जो हमारे current Raw Tag Team Champions है RK Bro अब वो Monday Night Raw के part हो चुके है और guys third pick की बात की जाए जो कि SmackDown pick करती है RK Bro के बदले और guys new day अब official तोर पे Monday Night Raw से SmackDown roster के part हो चुके है और guys round 2 की last pick की बात की जाए जो कि काफी बहुत बढ़ी pick है और guys rated R superstar अब Monday Night Raw के part हो चुके है अब वो हमें SmackDown में कभी भी नजर नहीं आएंगे तो guys round 2 का कुछ यही result है जो कि अभी आप screen पे देख रहे हो और guys round 3 के बात की जाए तो round 3 तो कुछ उतना अच्छा हमें देखने को नहीं मिलता है लेकिन guys SmackDown का pick हमें देखने को मिलता है कफी अच्छा रहता है तो guys SmackDown की first pick की बात की जाए round 3 की तो guys happy Corbin और आप कहा सकतो कि mad cup moss जो है वह अब official तर पे SmackDown के पार्ट हो चुके है वहीं पे guys जो current women's tag team champions है डिया डिप्ली एंड निकी एस वह भी अप Monday night रों के पार्ट है और हमें देखना होगा guys कि वह तो Monday night रों के पार्ट है SmackDown में आती है नहीं क्योंकि women's tag team championship तो दोनों डोस्टर के लिए ना है तो guys वह SmackDown में भी हमें आते नजर आएंगी और guys इसी में 3rd round में 3rd pick की बात की जाए SmackDown के लिए तो guys SmackDown NXT के Big Faction Hit Row को select करती है और guys Hit Row अब NXT के पार्ट नहीं है बनकि guys वह अब हमारे SmackDown के रोस्टर के पार्ट हो चुके है और guys जैसा कि मैंने आपको एक वीडियो में बाताया था कि Big Faction के डेब्यू होने वाला है में रोस्टर में और guys यह Big Faction Hit Row था जैसा कि मैंने आपको बताया था और Hit Row अब official तोर पे आप कह सकते हूं कि SmackDown roster के पार्ट हो चुके है और इसी round में यानि के round 3 में last pick की बात की जाए तो Kit Bearcat Lee जो है वह अब official तोर पे Monday night roster के जोईन हो चुके है और उनका जो हमें limitless वार सिस्टम है वह हमें Monday night row में ही देखने को मिलेगा Freddy night SmackDown में नहीं और guys draft की night one की और last round की बात की जाए तो guys Sonia Devils सेलेक्टरती है Freddy night SmackDown के लिए Naomi को और जब वह pronounce करती है Naomi का नाम को यानि की guys Ray Mysterio and Dominic Mysterio अब official तोर पे Monday night roster के पार्ट हो चुके है तो guys कुछ यही आज के draft 2021 में night one में हमें देखने को मिला है और कुछ यही सुपरस्टार है जो कि Raw और SmackDown को जोइन कर सुके है अब official तोर पे और guys वही पे 20 इंकानर Brock Lesnar के बात की जा तो मैं आपको अपडेट में बता दूगा कि क्या होने वाला है तो finally finally bye bye friends